Slate2Book.
जंगल में एक चींटियों का झुंड जा रहा था। उसमें से एक चींटी को बहुत प्यास लगी थी और उसे वहाँ चलते चलते एक नदी दिख गई और वो चींटी झुंड से बिछड़कर पानी पीने के लिए उस नदी के पास गई और वो पानी पीने के लिए उतर रही थी। उसका पैर फिसलकर पानी में गिर पड़ी और वो उस नदी में बह रही थी। तभी वहाँ एक पेड़ पर कबूतर बैठा हुआ था। उस कबूतर की नज़र उस चींटी पर पड़ी और वो समझ गया कि वो चींटी खतरे में है, मुझे किसी भी तरह उस चींटी की मदद करनी चाहिए। और उस कबूतर ने पेड़ के पत्तों को तोड़कर चींटी के रास्ते पर ऊपर से फेंक देता है और वो चींटी पत्ते पर चढ़कर अपनी जान बचा लेती है और वो नदी के किनारे आ पहुंचती है। उसी वक्त वहाँ एक शिकारी वहाँ पहुंचता है और उस कबूतर को देखकर वो शिकार करने के बारे में सोचता है। उसी वक्त वहाँ बैठी हुई चींटी सब सुन लेती है। उस चींटी को पता चलता है कि उसका दोस्त कबूतर खतरे में है। वो सोच लेती है कि उसे किसी भी तरह उस कबूतर को बचाना है। यह सोचकर चींटी भागकर उस शिकारी के पाँव को काट लेती है। उस शिकार की आवाज़ सुनकर कबूतर उड़ जाता है। कबूतर को उड़ते हुए देखकर वह शिकारी चला जाता है। थोड़ी ही देर बाद चींटी के पास कबूतर आ पहुंचता है और कबूतर उस चींटी से कहता है कि बहुत शुक्रिया मेरी दोस्त, मेरी जान बचाने के लिए। और चींटी कहती है, तुम्हारा भी शुक्रिया मेरे दोस्त, तुमने भी मेरी जान बचाई तो मुझे तुम्हारा उपकार करने का अच्छा मौका मिला, इसलिए मैंने तुम्हारी मदद की। उस दिन से कबूतर और चींटी दोनों दोस्त बन जाते हैं। इस कहानी की नैतिक मूल्य यहाँ है कि कर भला तो हो भला।
If you like this video, please click to subscribe and bell icon. Thanks for watching.